Hello my dear friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड, उनकी हिंदी मीनिंग और Synonymous को। अगर आप कोई भी गवर्नमेंट Competitive Exam की प्रिपरेशन कर रहे हो, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल क्लास है। क्लास को एंड तक देखना। अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे, समझ में आए तो वीडियो को Like और चैनल को Subscribe जरूर करना। विदाउट वेस्टिंग टाइम अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। सो माय डियर फ्रेंड्स, आज की क्लास का फर्स्ट वर्ड है स्लोवेनली। कभी भी ये वर्ड आए स्लोवेनली, इसका मतलब होता है जो चीज़ें अनटाइडी हो, जिसको आप क्या कहते हो, आम भाषा में डर्टी होना कहते हो। डर्टी आ जाए आप लिख सकते हो, अनटाइडी आ जाए लिख सकते हो। लेकिन अगर कभी भी स्लोवेनली वर्ड आए, सेम इसका मतलब भी होता है जो चीज़ें गंदी हो, या तो जैसे कहते हैं ना कि गंदगी हो, उसके लिए भी हम स्लोवेनली यूज करते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट वर्ड देखो, और इसका अगर एंटोनिम आ जाए, इसका अपोजिट आ जाए, तो आप आराम से लिख सकते हो जो चीज़ें टाइडी हो, नीट एंड क्लीन हो, साफ सुथरी हो, तो इसका वो विपरीत होती है। याद रखना, कभी भी वर्ड आए स्लोवेनली, इसका मतलब गंदा होता है या गंदगी होती है। सो नेक्स्ट वर्ड है अटर। अटर वर्ड का मतलब होता है पूर्ण, या तो जिसको आप संपूर्ण कहते हो, या जो चीज़ें पूर्णतः जिसको बोलते हो, टोटल हो, कंप्लीट, इंटायर, ये सारे होल, ये सारे का, इन सारे वर्ड्स का मतलब क्या है, जो चीज़ें पूर्ण हो, पूरी तरीके से हो, संपूर्ण हो, उसको हम अटर कहते हैं। जैसे अटरली वर्ड भी यूज होता है। ठीक है, तो अटर का मतलब होता है जो चीज़ें पूर्ण हो या तो पूरी हो। नेक्स्ट देखो साइफर। साइफर का मतलब होता है जिसमें कुछ भी नहीं होता, नथिंग, या तो जिसको हम जीरो बोलते हैं, जिसको हम शून्य भी बोलते हैं। जो चीज़ कुछ मतलब कुछ भी ना हो, जिसके अंदर बिल्कुल ही जीरो चीज़ें हों, उसको साइफर कहते हैं, नथिंग भी बोलते हैं। तो कभी भी ये वर्ड आए, इसका मतलब होता है शून्य, जो चीज़ें ना हो, ना के बराबर हो। अगला वर्ड देखो योंकर। योंकर हम युवा पुरुष के लिए यूज करते हैं, यंग फेलो के लिए यूज करते हैं। अगर कभी योंकर वर्ड आए, इसका मतलब समझ लेना किसी यंग मैन, यंग फेलो की बात हो रही है, किसी भी युवा की बात हो रही है। तो योंकर का मतलब होता है यंग फेलो, जिसको हम युवा कहते हैं या तो युवा पुरुष भी कहते हैं। नेक्स्ट है टॉरिड। एंड टॉरिड वर्ड का मतलब होता है जो बहुत ज़्यादा हॉट हो, मतलब स्कॉर्चिंग हॉट हो, झुलसाने वाली, जैसे होते हैं ना कि गर्मी, बोस्टिंग हॉट हो, या तो जिसको आप कह सकते हो स्कॉर्चिंग या बोस्टिंग हॉट, बहुत ज़्यादा गर्म या झुलसाने वाली जो गर्मी होती है वो टॉरिड कहलाता है। जैसे गर्मियों के दिन में ये वर्ड यूज़ होता है, ठीक है, जैसे झुलसाने वाला दिन होता है, गर्मी बहुत ज़्यादा तेज़ होती है, तो टॉरिड वर्ड का यूज़ होता है। तो स्कॉर्चिंग, बोस्टिंग हॉट, जिसको हम क्या कहते हैं, बहुत गर्म। नेक्स्ट वर्ड है स्टबर्न। एंड स्टबर्न वर्ड बहुत इजी है, कॉमन है, कई बार आया हुआ है आपके एग्जाम में। स्टबर्न का मतलब जो भी जिद्दी हो, हठी हो या अड़ियल हो, जिसको आप बहुत ज़्यादा हेड स्ट्रॉन्ग भी बोलते हो, ऑब्स्टिनेट भी बोलते हो, इनफ्लेक्सिबल भी बोलते हो, फर्म भी बोलते हो, बहुत सारे तरीके से बोलते हो। स्टबर्न का मतलब वो स्वभाव जो अड़ियल या फिर हठी, या तो जिसको बोलते हैं ना कि बहुत ज़्यादा जिद्दी हो। नेक्स्ट है प्रीथी। एंड प्रीथी का मतलब होता है जब आप किसी से प्रे करते हो, किसी से मतलब आप रिक्वेस्ट करते हो, जैसे बोलते हैं ना कि प्लीज़ करते हो, किसी, किसी से प्रार्थना विनती करना प्रीथी कहलाता है। सो माय डियर फ्रेंड्स, कभी भी प्रीथी आए, इसको हम प्रे, प्लीज़ या तो रिक्वेस्ट करना भी कह सकते हो, या जिसको हम क्या कहते हैं, किसी से भी प्रार्थना करना या किसी से भी विनती करना कहते हैं। देखो आगे के वर्ड्स।
So my dear friends, next word है न्यूटेरिक। कभी भी न्यूटेरिक वर्ड आए इसका मतलब जो चीज़ें न्यू हो, रिसेंट हो, जो मॉडर्न हो, जिसको हम क्या कहते हैं आधुनिक, नवीन या नई, वो न्यूटेरिक कहलाती है। न्यूटेरिक का मतलब हो सकता है न्यू, रिसेंट, मॉडर्न, जिसको हम नया बोलते हैं, या तो नवीन बोलते हैं, या तो जिसको हम आधुनिक बोलते हैं, ठीक है। तो न्यू से आप याद कर सकते हो जो चीज़ें न्यू हो, नई हो, आधुनिक या नवीन हो। उसके बाद नेक्स्ट है मीगर। मीगर का मतलब होता है जो चीज़ें अल्प हो या जिसको हम कम कहते हैं, या दुर्बल या कमजोर हो, जिसको आप लीन कह सकते हो, या तो बहुत लिटिल अमाउंट भी कहते हैं, स्कैंटी अमाउंट भी कहते हैं, या तो सिर्फ स्कैंटी भी बोलते हैं, थिन भी बोलते हैं, यानी दुर्बल, कमजोर या कम या अल्प जिसको बोलते हैं वो मीगर कहलाता है, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, या तो अल्प हो, कम हो, या तो दुर्बल हो, वो मीगर है। इसका अपोजिट माइट होता है, जिसको हम शक्तिशाली या पावरफुल कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है लीनेज। लीनेज का मतलब होता है जिसको आप डिसेंट कहते हैं, या तो कहते हैं एंसेस्ट्री। एंसेस्ट्री हो या डिसेंट हो, जिसको आप वंश कह सकते हैं, कुल कह सकते हैं या खानदान कहते हैं। जैसे होता है ना कि पूरी जो एंसेस्ट्री आपने सुना होगा, जो पूर्वजों के द्वारा जो एक लीनेज आती है, वंश होता है, कुल खानदान, वो क्या कहलाता है, वो लीनेज कहलाता है, ठीक है, जिसको हम हिंदी में वंश कहते हैं या कुल कहते हैं या तो खानदान भी कहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखो हेडवे। हेडवे का मतलब प्रोग्रेस करना है, आगे बढ़ना है, प्रगति है, जिसको आप प्रोग्रेस, प्रोसीड, एडवांसमेंट, इन सारे वर्ड से बोलते हो। आगे की ओर जाना, प्रगति करना हेडवे है। प्रोग्रेस एंड प्रोसीड करना यानी प्रगति या तो आ, करना या तो आगे बढ़ना। नेक्स्ट है फर्वेंसी। एंड द फर्वेंसी वर्ड का मतलब होता है जब उत्साह या उत्सुकता की बात करते हैं, ठीक है। आप ईगर होते हो, आर्डेंट होते हो, या तो इसको हम कह सकते हैं जैसे होता है ना किसी चीज़ को करने की चाह, उत्सुकता क्या कहलाती है, फर्वेंसी कहलाती है। या तो सिर्फ फर्वेंट भी आए तो सेम मतलब है, फर्वेंसी, फर्वेंट, जिसको हिंदी में हम उत्सुकता कहते हैं या तो किसी भी चीज़ का उत्साह कहते हैं। ईगरनेस, एविड, ठीक है, इन सारे वर्ड से बोल सकते हो। आर्डर भी बोलते हैं, अगर इस ये भी वर्ड है तो ये भी इंपॉर्टेंट है। आर्डर का मतलब है उत्साह या उत्सुकता है। नेक्स्ट है डिवोटी एंड डिवोशन मतलब भक्ति, एंड डिवोटी मतलब जो भक्त या उपासक होते हैं। जब कोई किसी को मतलब होता है ना कि भक्ति, रिलीजियस पर्सन को बोल सकते हो या एडरेंट बोल सकते हो, फॉलोअर बोल सकते हो, किसी भी चीज़ का भक्त या भक्ति करना, उपासक, उपासना करना या उपासक क्या कहलाता है, डिवोटी कहलाता है। एंड डिवोशन तो आप सभी जानते होंगे, जो भक्त हो, जो होता है ना डिवोशन, किसी चीज़ की भक्ति, वो कहलाती है। तो डिवोट, डिवोटी, डिवोशन, ये सारे भक्ति या उपासना को शो करते हैं। नेक्स्ट है ऑन कमिंग। एंड आपने ये वा-, मतलब वर्ड सुना होगा कि ऑन कमिंग डेज में, यानी जो आगामी या आने वाले जो दिन है, ऑन कमिंग का मतलब आगामी होते हैं, यानी जो आने वाला समय है, जिसको आप क्या कहते हैं, अप्रोचिंग भी कहते हैं, कमिंग भी कहते हैं। जो चीज़ें आगामी हो, आगामी दिनों में जो चीज़ें होने वाली हो, वो ऑन कमिंग कहलाती है। जो चीज़ें आगामी हो। जैसे आपने ये वर्ड सुना होगा आगामी चुनावों में, आगामी दिनों में, यानी जो आने वाले दिनों में होता है उसको हम ऑन कमिंग कहते हैं। अब देखो आगे के वर्ड्स। नेक्स्ट वर्ड है जिसको हम डिग्रेडेशन कहते हैं। डिग्रेडेशन मतलब होता है जब हम किसी की डिसरिस्पेक्ट करते हैं या किसी का भी हम को डिसग्रेस करना, किसी की किसी का भी अपमान करना, बेसिक तौर पर जिसको हम बोलते हैं किसी को, किसी की भी बेइज्जती करना। तो कभी भी आए डिग्रेडेशन यानी इसका मतलब किसी का अपमान या बेइज्जती करना होता है, इंसल्ट करना, किसी को भी नीचा दिखाना, जो भी आपको याद हो ऐसा सिनोनिम आप लिख सकते हो, जिसका मतलब क्या होता है किसी का भी अपमान करना, जिसको डिसरिस्पेक्ट, डिसग्रेस, डिसऑनर बहुत सारे वर्ड से आप कह सकते हैं। नेक्स्ट है कॉनकॉर्ड। एंड कॉनकॉर्ड का मतलब जब सहमति हो, एग्रीमेंट हो, हार्मनी हो, यूनिटी हो तो आप कॉनकॉर्ड कहेंगे। अगर इसका अपोजिट हो तो आप डिस्कॉर्ड कहोगे, जिसका मतलब होता है जब सहमति ना हो यानी एकता ना हो। तो कॉनकॉर्ड का मतलब एग्रीमेंट, हार्मनी, जिसको आप समता कहते हैं या तो एकमत होना कहते हैं या तो एकता कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है चैपलेट। एंड चैपलेट होता है फूलों की माला, जैसे आपने या तो सुमिरनी माला, जैसे आपने कोई जो धार्मिक लोग होते हैं वो हमेशा कोई माला फेरते रहते हैं तो वो चैपलेट कहलाती है, या फूलों की माला भी चैपलेट कहलाती है, जिसको आप रोजरी कहते हैं या तो व्रेथ कहते हैं। तो व्रेथ आ जाए, रोजरी आ जाए, जिसको हम माला कहते हैं या सुमिरनी कहते हैं, उस माला को जो, जो रिलीजियस पर्सन फेरते रहते हैं। नेक्स्ट है नूडल। एंड नूडल का मतलब होता है जो मूर्ख हो, जिसमें मतलब जो समझदार ना हो, जिसको आप इनसेन कह सकते हैं, मैड कह सकते हैं, फुलिश कह सकते हैं, सिंपल्टन कह सकते हैं, यानी बहुत सारे तरीके से कह सकते हैं। नूडल का मतलब क्या होता है, मूर्ख होता है। नेक्स्ट है डीमेरिट। डीमेरिट का मतलब होता है जिस जो अवगुण होते हैं या दोष होते हैं, फॉल्ट, डिफेक्ट, डीमेरिट के रहते हैं। वैसे ये वर्ड आपने बहुत सुना होगा, मेरिट एंड डीमेरिट। हर किसी चीज़ में मतलब जैसे एडवांटेज डिसएडवांटेज होते हैं, वैसे मेरिट डीमेरिट होते हैं। तो डीमेरिट का मतलब कोई भी अवगुण या दोष होता है, फॉल्ट, डिफेक्ट या कोई भी गलती। नेक्स्ट है एनवलप करना, किसी भी चीज़ को लपेटना, ढकना, उसको कवर करना, फोल्ड करना, ठीक है, किसी भी चीज़ को ढकना या लपेटना एनवलप कहलाता है। वैसे भी आपने रैप करना सुना होगा, रैपर सुना होगा, तो उसका काम क्या होता है, किसी भी चीज़ को ढकना या लपेटना। तो एनवलप का मतलब टू इनफोल्ड या टू कवर होता है, जिसको हम क्या कहेंगे, ढकना कह सकते हैं या तो लपेटना भी कह सकते हैं। सो माय डियर फ्रेंड्स, ये क्लास यहाँ पे फिनिश हो रही है। अगर आपको अच्छी लगी हो, समझ में आई हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए Thanks for Watching.